अब ही मैं सुर्यास्त की जगह नहीं पहुंचा हूँ, मैं बहुत ज्यादा रंगीला बन जाओंगा जैसे ऐसे आगे बढ़ता हूँ, लेकिन अभी उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं, शाम को चार बज गए हैं, अगर मेरे जीवन की बात की जाए, अगर मैं अपनी की या किसी और की नहीं है, हर इंसान, हर इंसान, इसका मतलब है हर इंसान, अगर मैं अपनी आँखे बंद करता हूँ, तो वो सब जले गए, वो सब मर चुके हैं, जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ, लोगों को खाना खिला रहा हूँ, जो भूके हैं, हजारों बच्चों को मुफ्त में शिक्षा प्रदान की जा रही है, चिकित से सेपोर्ट, लोगों को चिकित से, जो लोगों को फ्री में दवाईयां बाटी जा रही हैं, जिन लोगों के पास पैसे नहीं हैं, पेड लगाना, कावेरी, ये सारी चीज़ें मैं कर रहा हूँ क्योंकि ये उनके लिए बहुत माइने रखता है इसलिए नहीं क्योंकि मेरे लिए इसके कोई भी माइने है अगर मैं अपनी आँखे बंद करता हूँ तो मैं दुनिया से मुक्त हूँ हर किसी से मैं बात कर रहा हूँ केवल आपकी या किसी और की नहीं हर इंसान हर इंसान इसका मतलब है हर इंसान अगर मैं अपनी आँखे बंद करता हूँ तो वो सब जले गए, वो सब मर चुके हैं लेकिन मैं ये चीज़ें कर रहा हूँ क्योंकि उनके लिए ये चीज़ें बहुत मायने रखती हैं उन चीज़ों को पूरा किये बेना वो अपने जीवन में किसी बड़ी चीज़ की चाहत भी नहीं करेंगे अभी कोई भूका है क्या आप जाकर उनसे आत्मग्यान की बात करेंगे वो बहुत क्रूर होगा तो हम उन्हें खाना खिलाते हैं इसलिए नहीं क्योंकि मुझे उन्हें खाना खिलाकर सद्गुरू आपको तो इतनी त्रिप्ती मिलती होगी इतने सारे लोगों को देखकर जो आनंद में है मुझे क्या समस्या है वो आनंद है परमानद में हैं दुखी हैं मुझे क्या फरक पड़ता है मुझे कोई समस्या नहीं है चुकि उनके पास समस्या है मैं आगे जाकर उनकी मदद करता हूँ क्योंकि मैं ने क्योंकि मैं उन्हें खुद से अलग नहीं देखता इसलिए मैं आगे बढ़ता हूँ लेकिन अगर मैं अपनी आँखे बंद करता हूँ तो सब खत्म मैं दुनिया मेरे लिए खत्म हो जाती है और हर व्यक्ति और हर चीज मेरे लिए खत्म हो जाती है और यह इतना सारा काम हो रहा है सद्गुरु कहे रहे हैं कि लोग आपकी लेगेश आप अपने बात किसे टाय करेंगे कोई नहीं अगर वो उनमें रुची है तो वो इसे आगे बढ़ाएंगे अगर उन्हें लगता है कि यह महत्वपूर्ण नहीं है तो उसे छोड़ देंगे मैं उनके ओपर छोड़ता हूं इसे अगर उन्हें ने इसका मूल्य नहीं देखा है जो काम हो रहा है अगर लोगों को उसका कोई मूल्य नहीं देखता तो वो उसे छोड़ दें इसे हॉस्पिटल या स्कूल बना दें क्योंकि ज्यादातर आध्यात्मिक संस्थानों का यहीं होता है मुझे नहीं लगता कि इशायोक केंद्र में ऐसा हो गयो क्योंकि कई सारे लोगों ने इसका मूल्य देखा है हलाकि मैं लगाता उन्हें परिशान ज्यादा माइने रखता है जिंदगी हो या मात हो वो ये काम करेंगे चाहे मैं हूँ या नहीं, चाहे मैं रहू या ना रहूं, वो ये काम करेंगे, शायद हर कोई नहीं, लेकिन उनमें से कई सारे लोग ये करेंगे, तो ये जारी रहेगा इस वजह से, क्योंकि उनके लिए इसके बहुत माइने हैं, इसलिए नहीं, उनके लिए इसके माइने है इसलिए नहीं क्योंकि उससे उनका जीवन बहतर होता है ये सारा काम मेरे जीवन को किसी तरह से बहतर नहीं बनाता लेकिन लोगों के लिए बहुत माइने रखता है हर दूसरे जीवन के लिए बहुत माइने रखता है इसलिए आप ये काम करते हैं अगर आप ये काम ना करना चुनते हैं कई सारे योगी, शांदार योगी वो कुछ नहीं करते वो बस दूर रहते हैं वैसा रहने में कुछ भी गलत नहीं है तो रामकृष्ण एक एक प्रोजेक्टाइल जिसे वो शूट कर रहे हैं उसके लिए एक ट्रेजेक्ट्री तै कर रहे हैं अब इस ट्रेजेक्टाइल के आपने खुद का दिमाग है अपने खुद की भावनाएं हैं अभी ये खातरनाक है अगर आप एक रॉकेट शूट कर रहे हैं चंद्रमा की ओर या मंगल की ओर अगर वो हवाई की सोचने लगता है तो हवाई जाके डिस्ट्रॉइ हवाई पूरी तरह से तबाह हो जाएगा तो ये एक अलग आयाम है इसे आप अपनी समझ के अनुसार इसे जज़ न करें अपनी भावनाओं के अनुसार अपने मूलियों के अनुसार इसलिए मैंने कहा कि जब आप एक गुरू के संपर्क में आते हैं तो आप या तो अगर आप उन्हें एक प्रेड़ना के रूप में इस्तेमाल कर रही हैं तो ये होता रहेगा क्योंकि कोई नव कोई आपको यहां-वहां खीचते रहेगा योग केंद्र में कई सारे जवान लड़कें हैं जो बहुत ही जो बहुत ही संकल्ब के साथ आए लेकिन लड़कियां बहुत सुंदर थी उन्होंने शादी कर ली इसमें कुछ गरलत नहीं है लेकिन मैं कह रहा हूँ इस तरह से अगर आप आगे बढ़ते रहते हैं तो छोटी मोटी छोटी मोटी जरूरतों का खयाल रख ले आ गया लेकिन कोई समस्या नहीं लेकिन आपने अपनी दिशाएं बदल नहीं क्योंकि छोटी छोटी विचार और भावनाय आ गई तो बहतर होगा कि हम आपको सशक्त ना बनाए तो जैसा कि मैंने कहा अभी मैं सुर्यास्त की जगह नहीं पहुंचा हूँ मैं बहुत ज्यादा रंगीला बन जाऊंगा जैसे आगे बढ़ता हूँ लेकिन अभी उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं शाम को चार बज गए हैं अगर मेरे जीवन की बात की जाए तो गर्मी का मौसम है सुर्यास्त लगबक्स आठ पैतालेस नौ बजे होता है तो अभी भी काफी घंटे बचे हैं लेकिन लेकिन जब शाम को चार बज जाते हैं फिर सुर्य की तीवरता दूपहर जितनी नहीं रहती ये ज़्यादा सुंदर होता जा रहा है ज्यादा अच्छा होता जा रहा है लेकिन ये बहुती ज़्यादा चुनिंदा हो जाता है देखे, सूरज जब उपर होता है बारा बजे तो वो हर किसी के उपर चमकता है क्योंकि वो उपर है शाम को चार बजे जब तक आप अपना सिर उपर नहीं उठाता आप उसका प्रकाश आप तक नहीं पहुँचेगा तो अभी ये उसी दिशा में बढ़ा रहा है तो आपको ये ताय करना होगा कि मैं आपके लिए एक प्रेर्णा कस्रोत हूँ या मैं आपके लिए एक दोस्त फिलोसफर या मार्क दर्शक हूँ या मैं आपके लिए एक द्वार हूँ जिसमें आप अटक गए हैं या मैं आपकी मनजिल हूँ या मैं आपका धर्म बन गया हूँ ये तैकरने का समय आ गया है क्योंकि ये दुपहर का समय नहीं है जब सूरज हर किसी के लिए चमक रहा हो आपको खाड़े होना होगा ताकि इसका प्रकाश आप तक पहुँचे